सो Hello Guys, मेरा नाम है साजिद सैफ़ी और मेरे चैनल Technical Saifie में मैं आप सभी का तहे दिल से वेलकम करता हूं। वेल दोस्तों, अगर आपके पास भी मेरी तरह एक वायरलेस Earphone है और आपकी वायरलेस Earphone के अंदर कॉलिंग के दौरान आपको साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, जब भी आप अपनी वायरलेस Earphone से अपने फ़ोन को कनेक्ट करते हैं और जब आप कॉल वगैरह करते हैं तो आपको अगर कॉल पर आवाज़ नहीं आ रही है, तब आज के इस video में मैं आपको बताऊँगा कि आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। वेल मेरे पास कल Instagram पर एक यूज़र का मैसेज आया था और उसने मुझे इस प्रॉब्लम के बारे में बताया और उसने मुझसे पूछा था कि सर मेरे पास एक वायरलेस Earphone है और जब भी मैं अपनी वायरलेस Earphone को अपने फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ तो कनेक्ट करने के बाद जब भी मैं इस Earphone से कॉल वगैरह करता हूं तो कॉल के दौरान मुझे आवाज़ नहीं आती है। बाकी अगर यूट्यूब पर या फिर कहीं भी अगर वीडियोस वगैरह या फिर साउंड वगैरह अगर मैं सुनता हूं तो वो प्रॉपर काम करती है, लेकिन केवल कॉल के दौरान ही मुझे साउंड नहीं आती है। तो, तो दोस्तों ये क्या प्रॉब्लम है और इसको हम किस तरह से solved karenge, आज के इस video में मैं इसी के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ और मैं आपको पाँच ऐसे स्टेप बताने वाला हूँ जिसके ज़रिए आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। खैर अगर आपके साथ भी इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है तब आप मुझे कमेंट करके नीचे ज़रूर बताना और साथ में आप मुझे ये भी बताना कि क्या ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा या नहीं रहा और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई या नहीं हुई। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी कॉलिंग के दौरान नो साउंड की अगर प्रॉब्लम आ रही है आपके वायरलेस Earphone के अंदर, तो सबसे पहले स्टेप में आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है और रीस्टार्ट करने से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वेल अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं होती है तो सिंपली आपको सेकंड स्टेप में करना ये है कि आपको अपनी वायरलेस Earphone को अपने फ़ोन से एक बार डिस्कनेक्ट करना है और उसके बाद आपको इसको फिर से रिकनेक्ट करना है और इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। खैर दोस्तों अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुई है तब आपको नेक्स्ट स्टेप फॉलो करना है और नेक्स्ट स्टेप में आपको फॉलो ये करना है कि जब भी आप अपने फ़ोन से अपनी Bluetooth Earphone को कनेक्ट कर लेते हैं और कनेक्ट करने के बाद जब आप कॉल करते हैं तो कॉल करने के दौरान जो कॉल की स्क्रीन होती है वहाँ पर आपको एक ब्लूटूथ का आइकन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको करना क्या है, इस ब्लूटूथ आइकन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी वायरलेस Earphone को सेलेक्ट कर लेना है। कभी-कभी ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट नहीं होती है जिसकी वजह से आपकी जो वॉइस है वो आपको सुनाई नहीं देती है कॉल के दौरान। तो आपको सिंपली करना ये है कि आपको ब्लूटूथ के आइकन पर क्लिक करके इसको मैनुअली सेलेक्ट करना है और इससे आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। वेल दोस्तों अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुई है तो फोर्थ स्टेप में आपको करना यह है कि आपको अपनी वायरलेस Earphone को अपने मोबाइल से अनपेयर करना है और उसके बाद आपको इसको फिर से पेयर करना है, तो इससे आपकी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। वेल अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुई है, अब मैं आपको एक ऐसा मास्टर मेथड बताने वाला हूं जिसके जरिए आपकी जो ये प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों अभी जो मैंने आपको रिसेंटली फोर मेथड बताए हैं, अगर आपकी प्रॉब्लम इनमें से किसी भी मेथड के जरिए सॉल्व नहीं होती है तब आपको सिंपली करना यह है कि आपको अपनी वायरलेस Earphone को रीसेट करना है। वेल दोस्तों वायरलेस Earphone को रीसेट करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपके जो वायरलेस Earphone के अंदर जो वॉल्यूम अप और डाउन के बटन दिए जाते हैं, सिंपली आपको करना क्या है, वॉल्यूम अप और डाउन बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है लगभग पाँच से दस सेकंड के लिए तो दोस्तों जब भी आप अपनी वायरलेस Earphone के वॉल्यूम अप और डाउन बटन को प्रेस करके रखते हैं पाँच से दस सेकंड के लिए, तो आपकी जो वायरलेस Earphone है उसके अंदर आपको रेड कलर की एक लाइट ब्लिंक करती हुई दिखाई देगी। इसका मतलब ये है कि जो आपकी वायरलेस Earphone है वो रीसेट हो चुकी है। अब आपको सिंपली करना ये है कि जब आपकी वायरलेस Earphone रीसेट हो जाए तो इसको फिर से अपने मोबाइल के साथ पेयर करना है और पेयर करने के बाद आपकी जो ये प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। वेल अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।